तो आज हम बनाने जा रहे हैं रशियन कबाब रशियन कबाब के लिए इंग्रीडियन्स आपनो डाउन कर लीजिए इसके लिए आपको चाहिए पटेटो एराउंड त्री कॉरियंडर लीव्स हाफ कप और कैरट मैंने एक लिया है यहां पर बहुत ही थिनली चॉप किया हुआ कैपसिकम एक आपको याद रखना है कि तमाम जो इंग्रीडियन्स आपको कच्छे ही लेने रॉ लेने हैं अराउंड 250 ग्राम्स चिकन है जिसको मैंने बॉइल किया है अद्रक और लेसन के पेस्ट में और से श्रेट किया है अब अब और से स्वेसका आपको लेने बॉट रखनी रखना स्वेस यादंड़ी में ना चाहुगी अर मैं यहां पर लेना चाहुगी अराउंड 2.5 ज़ेस घीके बूर्स क्यों के नाथे ह 커र नाथे है ने को अला tekया है अब टमाम एंग्रेयन्स को में मिल सम्टोश आप मरथे आपके Państließlich में त्यूर्टो जो है इस बूर बोलती है क्योंकि ये शूर्ट ओंच कर आपके ने को το चुह है मैश प्रॉपर्ली उसके बाद आप सॉल्ट एड कीचिए इस्प्रिंकल कीचिए सॉल्ट इच्छे तरीके से अब बाकी के तमाम इंग्रेडियंट्स एक एक करके आड कर लीचिए एक चिकन याद रखेए जो पटेटोज है वो अच्छे तरीके से मैश होना चाहिए रिकिया कि तमाम इंग्रेडियंट्स एक कर लिए है एक अर्ञे कर लिए है मैं अड्र गूंटे करेंगे बॉत बेट Aur आपस में मिल चाहे, और जो कबाब का soft look होता है, वो soft texture इसके अंदर समाच है आप देख रहे हैं, जैसे के मैंने तिक्कियां बना के रगती है, जैसे हम लोग पेटिस के लिए बनाते हैं, या वड़ा बनाते मरतबा हम लोग बनाते हैं, सदा तिक नहीं होनी चाहिए, ना ज्यादा तिन होनी चाहिए, प्यूकि हम ऐसे deep fry करना है, ठीक है? अब हम एक एक करके तमाम तिक्कियों को पहले अंदे में डिप करेंगे, अच्छे तरीके से, और उसके बाद ब्रेट क्रम्स में हमें इसे कोट करना है, ब्रेट क्रम्स में अच्छे तरीके से कोट करना है, क्योंकि हम जब इसे fry करते हैं, तो जो चीज है, वो मेल्ट हो ज अब हमने तेल गरम करेदा है Gulf Harini आप्पारीव तेलें समय क्रिक्जर्टी, तेल है तेल मैंने देल कर तेल स्टेक्जर्टी तेल में शोरां से गरम नहीं पीक्त में और ने हर 나서 काब्ला तो आरोपन्गार सोरी कि नहीं में औरelo किकारेदान देले Renoir अब दीप फ्राइ करोगे तो जो चीज है वो मेल्ट हो जाएगा और आपके कबाब टूट जाएगा ज्यादा दीप होना चाहिए और नहीं ज्यादा कम ओइल होना चाहिए मीडियम ओयल में आपको इसे फ्राइ करना है लो फ्लेम पे और गोल्डन ब्राउम उने तक आपको फ्राइ करना है तो गाइस हमारे रशन कबाब रेडी है आप इसे कौरिएंडर से गार्णिश कीचिए और सॉस के साथ में सॉप कीचिए थैंक यू अल्लाहाफेज ले ओके तो गाइस अब ज़रूर इसे ट्राइ कीचेगा अपने घर पे और अगर आपको माय रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीचिए और अपने फ्रेंड्स में रिलेटिम्स में शेयर कीचिए बहुत जल्दी आपके सामने दूसरी रेसिपी लेके हाजिर होगे किच्छन म